Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Indian domestic T twenty trophy यानी कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर बड़ौदा और मिजोरम के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि वर्ल्ड कप हम लोग पूरा कवर करें और आज की मैच का भी वीडियो यहाँ पर साउथ अफ्रीका वर्सेस नीदरलैंड का वीडियो भी मैंने ऑलरेडी अपलोड करके रखा हुआ है, तो वो भी आप लोग जाके देख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर C B F S T twenty है, इसके साथ साथ यहाँ पर एमिरेट्स डी ट्वेंटी है। तो मतलब ये सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना रहेगा। साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच दोपहर में एक बजकर तीस मिनट पर जयपुरिया विद्यालय ग्राउंड जयपुर में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो पिच रिपोर्ट वैसे बैटिंग के लिए अच्छी पिच है। यहाँ पर स्पिनर्स को हालांकि थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल सकता है, लेकिन एवरेज यहाँ पर रन्स 140-150 के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेजिंग की बात करते हैं तो चेजिंग में यहाँ पर तेरह मैच के अंदर नौ बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, तो कहीं ना कहीं टीम टॉस जीत कर पहले चेज करना पसंद कर सकती है। बाकी विकेट्स के मामले में आ, पेसर्स का दबदबा रहता है यहाँ पर, तेरह मैच के अंदर करीब इकहत्तर विकेट पेसर्स को मिले, लेकिन स्पिनर्स को भी यहाँ पर थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल जाता है। फोर्टी सेवन विकेट यहाँ पर स्पिनर्स ने निकाली है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो इस ग्राउंड के ऊपर वन नाइन्टी सिक्स था इस टूर्नामेंट से पहले और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर एटी सिक्स था। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर बड़ौदा की। तो बड़ौदा ने एक मैच खेली और हार के आ रही है। ओपनिंग की बात करें तो ओपनिंग में यहाँ पर हर्ष देसाई और उनके साथ यहाँ पर जोशनिल सिंह ने ओपनिंग करवाया। हर्ष देसाई से मुझे इतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी, वैसे, वैसे भी मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर भी बताया था, क्योंकि ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर है लेकिन ओपनिंग करवाता है। हमने इनको ओपनिंग में ही मेंशन किया था लास्ट मैच के वीडियो के अंदर भी। तो जोशनिल, जोशनिल को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। वैसे इनका भी टी ट्वेंटी कैरियर लिस्ट का T, T twenty career list एक जैसे लिस्ट ए में पाँच मैच के अंदर करीब उन्नीस की वजह से चौरानवे रन है। और इस टूर्नामेंट से पहले इन्होंने कुछ रिसेंटली मैचेस खेले जहाँ पर अड़तीस, पचास, पचासी जैसे स्कोर किए हुए, तो भरोसा करना चाहो तो कर सकते हैं। बाकी Vishnu Solanki one of the best player है और इस प्लेयर को ड्रॉप नहीं करना है, काफ़ी तगड़ा मारता है। अभी अभी देखो फर्स्ट क्लास करियर की बात करें तो वन सेवेंटी एट और वन सेवेंटी नाइन जैसे दो बड़े स्कोर हैं। इसके अलावा एक बार सेवेंटी नाइन इन्होंने यहाँ पर भी किए, तो इनको एज ए प्लेयर ऐसे लेके जाना है, बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है। विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे आपको। इसके अलावा से कृणाल पांड्या जो कि लास्ट मैच के अंदर भी हमारे कप्तान थे और आगे भी हमारे कप्तान वाइस कप्तान ही रहेंगे।
इसके अलावा ऐसे शिवालिक शर्मा लास्ट मैच के अंदर 46 रन की पारी जरूर खेली इन्होंने, लेकिन बैटिंग ऑर्डर कौन सा इनका पांचवें नंबर पर। और देखो आज की मैच की बात करूँ ना तो सामने वाली टीम जो है ऐसे मिजोरम, वो काफ़ी कमज़ोर टीम है, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर बड़ौदा की दो तीन विकेट गिरेगी। तो उस कंडीशन में शिवालिक शर्मा हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंस ना रहे शायद, तो हमें यहाँ पर ना टॉप ऑर्डर के ऊपर ही फोकस करना है। मैं शिवालिक शर्मा से बेहतर यहाँ पर मैं हर्ष देसाई को सजेस्ट करूँगा। अगर आप लोग शिवालिक शर्मा को ले रहे हैं तो इससे बेहतर है कि आप लोग हर्ष देसाई को ले लीजिएगा, क्योंकि सामने वाली टीम काफ़ी कमज़ोर है। और अगर यहाँ पर बड़ौदा ने पहले गेंदबाजी करवाई तो हो सकता है यहाँ पर सत्तर अस्सी रन के अंदर भी ऑल आउट हो सकती है यहाँ पर मिजोरम टीम। इसके अलावा ऐसे शिवालिक शर्मा का तो मैंने आपको बता दिया, भानु पनिया को भी लेके जाने का कोई मतलब नहीं बनेगा, हालांकि प्लेयर अच्छा है नो डाउट, लेकिन बैटिंग ही नहीं आएगी इनकी। इसके अलावा ऐसे अतीत सेट्स को मैंने चौथे नंबर पर मेंशन किया था, लेकिन बैटिंग तो आना मुश्किल है, ओवर्स पूरी करवा रहे हैं तो इनको डेफिनेटली लेके जाएंगे यहाँ पर अतीत सेठ को। इसके अलावा से निनद राठवा ने दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी, हालांकि इनका भी रिसेंटली बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, तो रिस्क ले सकते हैं यहाँ पर लेना चाहो तो निनद राठवा के ऊपर। इसके अलावा ऐसे कार्तिक ककाड़े दिखेंगे, ओके ओके रहेंगे, जेल में ट्राई करोगे। बाकी शोएब सुपरिया ने लास्ट मैच के अंदर एक विकेट भी निकाला था और एक मेडन ओवर्स भी डाली थी। इसके अलावा इस टूर्नामेंट से पहले अगर बात करें तो तीन विकेट, पाँच विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट और यहाँ पर एक विकेट जैसे इन्होंने परफॉर्मेंस दिया। तो ओवरऑल कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करिएगा शोएब सुपरिया के ऊपर, क्योंकि ये पूरी ओवर्स करवाएगा। बाकी लुकमान मेरीवाल वेरी इंपॉर्टेंट पिक, और इवन अगर से बड़ौदा पहले गेंदबाजी करता करवाती है तो आप लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। इसके अलावा से अभिमन्यु सिंह को भी ले लेके जाएंगे, बॉलिंग सेक्शन में हम लोग इनको लेके जाएंगे। हालांकि बैटिंग भी ठीक ठाक करवा लेते हैं, इन्होंने रिसेंटली एक सेंचुरी लगाई थी सातवें नंबर पर, सातवें आठवें नंबर पर बैटिंग करते हुए, तो मतलब बैटिंग भी ठीक ठाक करवा सकता है। ओवर्स चार ओवर्स की गेंदबाजी पूरी करवाई जहाँ पर तीन विकेट निकाली, लेकिन इससे पहले वो आठ टी ट्वेंटी मैच खेले जहाँ पर एक भी ओवर्स की गेंदबाजी उन्होंने नहीं करवाई, तो आगे करवाएंगे या नहीं करवाएंगे कंफर्म नहीं कह सकते। स्टार्टिंग में यहाँ पर सुपरिया और ए सेठ स्टार्ट करेंगे, डेथ ओवर्स में यहाँ पर ए सेठ और ए सिंह डेथ में डाले थे। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह telegram channel पे मिलेंगे आपको, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। मिजोरम की बात करते हैं यहाँ पर, तो मिजोरम ने लास्ट मैच खेला और हार के आ रहा है। इनका मैच यहाँ पर चेन्नई के सामने था और इनको एक सौ इक्यावन रन का टारगेट मिला था, जहाँ पर इन्होंने जवाब में 106 रन ही किए। तो मैंने आपको बताया ना पहले, यहाँ पर रन्स इनसे ज़्यादा नहीं बनेंगे। ओपनिंग की बात करें तो ओपनिंग में यहाँ पर आपको दिखेंगे लाल हरोहित जेला एम और गौरव सिंह ने ओपनिंग करवाया, दोनों ही ठीक ठाक है। हालांकि ये बंदा ठीक ठाक है यहाँ पर, तो फिर भी यहाँ पर बीस पच्चीस रन करके देगा आपको। इसके अलावा से आपको दिखेंगे गौरव सिंह जो कि ठीक ठाक है यहाँ पर, अगर आपको लेना है तो इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करेगा। अग्नि चोपड़ा ने लास्ट मैच के अंदर पाँच रन किए थे, बाकी ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर है। यहाँ से आप लोग जेहू एंडरसन को ले सकते हैं, इनके पास काबिलियत है यहाँ पर अच्छे परफॉर्मेंस की, क्योंकि हमने रिसेंटली मिजोरम टी ट्वेंटी करके एक टूर्नामेंट खेला गया, वहाँ पर हमने जेहू एंडरसन की बैटिंग देखी थी, वहाँ पर इन्होंने कुछ अच्छे स्कोर जरूर किए थे। तो यहाँ पर लाल हरोई जेला एम और जेहू एंडरसन इन दोनों प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बाकी आपको दिखेंगे यहाँ पर जोसेफ लालथन खोमा, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर बत्तीस रन किए, हालांकि इनसे भी आप लोग बैटिंग से थोड़ी बहुत उम्मीद कर सकते हैं, तो इनको भी आप लोग जरूर लेके जाइएगा। इसके अलावा से मोहित जांगरा, जो कि यहाँ पर स्टार्टिंग में डेथ में गेंदबाजी के लिए आएंगे, जिन्होंने तीन विकेट निकाली लास्ट मैच के अंदर। रिसेंटली फॉर्म की बात करें तो तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट जैसे परफॉर्मेंस इन्होंने दिए हुए हैं। इसके अलावा से एफ लाल मोहन जुआला की बात करते हैं तो ठीक ठाक ऐसे जीएल में ट्राई करोगे। बाकी बात करते हैं हम लोग यहाँ पर केसी करियप्पा की, तो ये सबसे अनुभवी प्लेयर इसकी इस टीम का यहाँ पर, और इस प्लेयर को डेफिनेटली लेके जाना है। ये वन हर एक मैच के अंदर आपको एक दो विकेट निकाल के देगा, क्योंकि आईपीएल लेवल तक पहुंचा हुआ प्लेयर है यहाँ पर केसी करियप्पा, तो डेफिनेटली आप लोग इनको लेके जाएंगे। इसके अलावा से लाल हरुमवाइया राल्टे, जिन्होंने लास्ट मैच के लिए एक विकेट निकाला, ओवरऑल ये भी ठीक ठाक है यहाँ पर, और रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी रैम रुआटिका राल्टे, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, विकेट लेस रहे। बाकी इनका भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इनको भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना है। और यहाँ पे रोसिम लियाना राल्टे जूनियर भी ठीक ठाक है यहाँ पर। देखो ये सारे प्लेयर्स के ऊपर मतलब भरोसा करना थोड़ा सा मुश्किल है। यहाँ से हमारे लिए केसी करियप्पा इंपॉर्टेंस है, इसके साथ हम लोग यहाँ पर जांगरा को लेके जाएंगे, मोहित जांगरा, इसके साथ जोसेफ लालथन कुमार, इन तीनों प्लेयर को लेके जाएंगे। बाकी जोही एंडरसन और लाल लाल हरोई जेला आपकी चॉइस है। स्टार्टिंग ओवर्स में आएंगे यहाँ पर मोहित जांगरा और इनके साथ यहाँ पर लाल हरोहित लाल हरोई राल्टे, और डेथ ओवर्स में पर केसी करियप्पा और मोहित जांगरा डेथ ओवर्स में गेंदबाजी के लिए आए थे। इनके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह मैं telegram channel पे दे दूंगा, तो जल्दी से आप लोग telegram channel से जुड़ जाएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हमारी टीम के अंदर यहाँ से वी सोलंकी रहेंगे। बाकी आप लोग चाहो तो यहाँ पर जेहू एंडरसन को भी ले सकते हैं, क्योंकि एक यही प्लेयर है जो कि यहाँ पर बैटिंग से ठीक ठाक एडवांटेज दे सकता है आपको मिजोरम की टीम की तरफ से। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर जे सिंह है, इनके साथ यहाँ पर लाल हरोई जेला एम और हर्ष देसाई को मैंने लिया है। मैंने आपको बताया ना हम लोग किनको ड्रॉप करें यहाँ पर एस सिंह को, एस शर्मा को, जिनका सिलेक्शन यहाँ पर करीब नाइन्टी परसेंट सिलेक्शन है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहो तो एस सिंह की जगह पर इनको ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ से देसाई को ही लूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर कुणाल पंड्या, ए शेठ, मोहित जांगरा और जे लालथा खोमा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी एन राठवा लास्ट मैच खेले थे लेकिन दो ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी, और ए सिंह ने लास्ट मैच के अंदर विकेट निकाली थी लेकिन ये सब्सटीट्यूट में खेले थे, तो इसके लिए रिस्क नहीं लेंगे। और लाइनअप आएगी तो हम लोग यहाँ पर अगर लाइनअप में रहे तो इनको लेंगे। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर केशी करियप्पा, एस सोपारिया और लुकमान मेरीवाल हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान है हमारा यहाँ पर केशी, यहाँ से कृणाल पंड्या, वाइस कैप्टन है यहाँ पर लुकमान मेरीवाल। इसके अलावा चॉइस की बात करते हैं तो ये यहाँ पर आप लोग अतीत सेठ को कर सकते हैं, वाइस कैप्टन करना चाहो तो इनको कर सकते हैं। सामने वाली टीम से आप लोग किसी करियप्पा को कर सकते हैं और बाकी तो रिस्क रहेगा, लेकिन टीम कुछ इस तरह से रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह हो सकते हैं। तो कोई भी चेंजेस वगैरह रहेंगे तो वो सारे आपको लाइनअप के बाद ही मिलेंगे और वो मिलेंगे आपको अपडेट टेलीग्राम में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या, करना कुछ नहीं है, आपको वीडियो को अच्छे से देखना है, अच्छे से एनालिसिस करनी है अपनी खुद की। और क्योंकि वीडियो आप लोग आप लोग पूरा देखोगे, सारे प्लेयर्स के बारे में मैंने डिटेल से बताया हुआ है। और ये मैच अच्छी जा सकती है क्योंकि कुछ प्लेयर ऐसे जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है लेकिन इनका परफॉर्मेंस करने का चांस बहुत कम मिलेगा, तो वहाँ पर हमारी मैच अच्छी जा सकती है। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अच्छे से टीम बना के अच्छी खासी विनिंग कर सकते हो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।